हेलो गाइज, वेलकम बेक, इस जेरी, उमीद है आप सभी लोग ठीक है, और आज हम सबका इंटेजर ख़त्म हुआ, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं, सी हलक एट और नी एट लोग के एपिसोड वन के बारे में, जो अब मार्वल सिनेमेटिक यूनिवर्स का हिस्सा बन करने का है, वेल, तो अभी जेन, अपने केश के आफ़ी डलिल को जोरी के सामने प्येस करने की प्रैक्टी स कर रही है, जिस में उसकी बेस्ट फॉन की अशिस्तन भी है, वो कुछ मदद कर रही हैं, और जेन का लोईर पार्टनर भी उसकी मदद करने के लिए है, और वो इ ऐसा है तो पॉलिटिकल सपोर्ट के साथ उसके पास पावर भी है जील के इस कंपनी के लापरवाई की वज़े से बहुत से लोगों की जान गई है जिसके बाद ना ही उन्होंने कोई माफी मागी और ना ही कोई भी रखम पीडितों को बेयाने की तोर पर दी तो चैन चोरी मे ेस्ट में जाता है जहां हम जैन को ब्रुट पेंडर के साथ बैखते हैं लस्ट टाइम हमने स्मार्ठ हल्क को END game में देखा था जहां चुटकि बजाने के बाद उसका हां टेमेज हो गया ठाप और उसके बाद स्मार्ठ हल्क ने एक डिवाइस बनाया था जो इंसान के रूप में रह सकता है अभी जैन अपने कसन बुरुस्ट के साथ एक रोड ट्रिप पे जा रही है जिसमें बुरुस्ट अपनी पूरानी बाते बता रहा है इस बातों में हमें एक और कसन जहेट के बारे में पता चलता है जो इन ही क तरह जीनियस है जेन को कैप्टन अमेरिका में भी काफी रूची थी जेन पता लगाना जाती थी कि काप्टन स्टील वर्चिन है की नहीं जो कि बर्फ में से निकलने के बाद उसकी जिंगी काफी व्यास्ट रही और उससे पहले वो जंग में व्यास्ट था बैनर कोई भी जनगल में जाता है जंगल के बार निकलते ही जेन एक कलब के वोस्रूम में आती है वहाँ वो सिच्वेशन समझी रही थी तब ही कुछ गर्स वहां आ जाती है और समझती है जेन के अपने बोल्ट प्रेंग के साथ लड़ाए हो चुकी उसके बाद जेन को वो सभी गर्स टेयर करने लगती है जेन उन में से एक काफोन लेकर बाहर आती है बाहर आके जेन बैनर को कॉल करके बुलाती है जब जेन कलब के बाद बैनर का इंतरार कर रही तब कुछ लड़के आके जैन को चेड रहे थे जैन उन्हें इग्नोर करके जा रही थी पर वह लड़के सबी बत्व मीजिकर उतर गए और जैन घुसे में आकर सी हल्क बन गई जैन उन सब को ठोप नहीं वाली थी तब ही स्मार्ट हल्क उदर पर आजाता है अगली शुबह कमरे में जैन की नीन खुलती है और कमरे में रखे टीसेट को पेहन कर वह बाहर आती है और उसे पता चलता है कि वह एक मेक्सिको के आईलेंड पर है उसके बाद जैन को हॉल में एक टूता हुआ है जो आईरन में का होता है उसके बाद जैन म्यूजिक सुनते ही उस कमरे की बढ़ने लगती है जो बेस्पेट में एक सिग्रेट लेब है जहां उसे स्मार्ट हल्क दिखता है वैसे पोपर्टी तो सभी टोनी स्टार्क की है अब दोनों बात पे चर्चा कर रहे हैं कि वो पैसिक हल्क को क्यू ढूंद रही थी अब बैनर जैन को बताता है कि अब उसके बोड़ी अच्छे से रेडियेशन के साथ फूल मिल गई है और जेन की बोड़ी कॉंबिनेशन के वज़े से अब स्मार्ट हल्क का हाथ ठीक हो चुका है अब जेन समझ जाती है कि वो स्मार्ट हल्क से बेहतर हल्क बनेगी सी हल्क के सैंपल को प्लस करने के बाद जेन को समझा रहा था कि उसे खुड को अपना न होगा तब ही वो पहले जैसी लाइफ चीह सकती है तब ही अच्छानक जेन की साथ से फूलने लगती है अब डोनों बैसमेट से बाहर निकल कर ऊपर आते है जहां जेन को ब्रेकपस करते हुए हल्क जेन को समझा रहा था कि अब उस से अपना काम छोड़ना होगा अब लोग उसे दूर रहना पड़ेगा और जेन तैयार नहीं थी और हल्क उसके घुसे को कंट्रोल करने के लिए अब सारी नोट दिखाता है अब जैसे जैन को अपने घुसे पर कंट्रोल आता है वैसे ही वो अपनी पुरानी लैप चाहकर सकती है अब ब्रूस और हल्क को को एक करने में उसे पन्रा साल लग गए थे इस बात से जैन भी बहुत परेशन थी कि उसे भी पन्रा साल तक प्लेक्टिस करनी पड़ेगी वैल हल्क ने जैन के पेरेंस के साथ कॉल करके बात कर ली थी कि वो बाहर घुमने चाह रहे है अब हल्क जैन को एक चेंबर में डालके एक जैनने की कोशिश कर रहा था कि जैन कब सी हल्क में बडलने लगती है ऐसे तो दर और घुस्षा उन्हें हल्क में बडल देते हैं तो स्मार्ट हल्क चेंबर में लगे हुए कटर को कौन करता है उन कटर को देखकर जैन पैनिक हो जात तब C hulk available है वाहन होँआ हैं दोनों साथ रहते हैं मैंने में सिर जेन परी का applies की आप भी हल्क करें सने झाना था लेकिन हऀसे समझाता है कि उस्ने कुछ तो लोग उसे मौस्टर समझ के नपरच करेंगे अब खुद को स्टेबल करने के लिए वो स्मार्थ हल्ग के साथ प्रैक्टिस आलू कर देती है तो सबसे पहले वो डेलिक टिकर बेहब वियर ठेरपी पे काम करते हैं इस ठेरपी के मदद से वो दो विरोधियों हालत को एक सा प्रैक्टिस करने की बात बोलता है अब सुबह में जहन शोई हुई थी तभी बैनर आकर एक भोंपू लेकर उसके पास बजा देता है उसकी आवाज से अचानक जहन एक सी हल्क में बड़ल जाती है और अचानक उट जाती है और बैट टूट जाता है हल्क नोट बनाता है क अपने बेस्ट प्रेंड यानि की स्पेंडेट वाले कपड़े से मिलाता है जो कि उसे हमेशा दो कपड़ों की जरूरत पड़ेगी जो जहन को चाहिए और दूसरा सी हल्क हो उसके बाद दोनों साथ में फूल मस्ती करते है जिसमें सी हल्क काफी दूर पत्थरों को फेक द अब हम देखते हैं कि सी हल्क को खुद पे कंट्रोल आ गया है पर अभी भी स्मार्ट हल्क सटिस्पाई नहीं था क्योंकि जियान अपने नॉर्मल लाइप में गई तो उससे आम लोगों को भी खट्रा हो सकता है यह सुनकर सी हल्क नीरास हो जाती है तो स्मार्ट हल्क उसे को बताया नहीं कि हमें चड़ चुकी है नशे में तल्ली हल्क अपने बेस्ट प्रेंट टोनी स्टार को याद करता है कि कैसे और के बाद आधी दुनिया गयप हो गई थी तब वो डोनों ने कैसे इस घर को बनाया था वह समें बहुत ही मुश्किल टाकिर भी दोनों ने कपर चाना है क्योंकि अ впriaTorinik बनने में उसने बहुत ही मैंड़ की थी फिर हल्क उसे फिर से स्मजाने लगता है कि उससे अपने घुष्य को कंट्रॉल करना होगा जिसे कि वह स् dem set ना बनी पर जेन को कोई सूपर ही वेपने में एंड्क है नहीं और फिर जेन अपनी बात कहती है कि वो एक ओरत है और उसे अपने घुसे पर पूरा कंट्रोल है और यह सब बोलते बोलते जेन फिर से सी हल्क में बदल जाती है और हल्क को यह लगता है कि जेन घुसे से वज़े से सी हल्क बनी है तो जेन सी हल्क में बदल कर उसे दिखा रही ये अपनी वीका लक्साहँ वे लोगों का भूला करना चाहती है और अपना हुलकू से बच्ची की तरह ठीट कर रहा था और अब हल्क खड़ा हो जाता है और जहन को फिर से समझाने लगता है तो जहन सी हल्क में बड़लकर हल्क को एक जोरडर पंच मार देती है और अपना हल्क उसे बच्ची की तरह ट्रीट कर रहा था C Hulk उसे काफी दूर फैक देती है और Hulk अपने थंडर क्लेबर का यूज़ करके उसे काफी दूर जगह पे फैक देता है अब C Hulk भी क्लेब बजा कर साउंड वेप्स निकालती है और Hulk का बुरा हल कर देती है और अब शुरू होती है दोनों में एक fight अभी तो असली में जाशूरू ही हुआ था कि दोनों लड़ते लड़ते बार की उपर गीर जाते है और पुरा बार तूट जाता है तो अब दोनों fight को end करके बार को repair करने लगते है तो इसके बार अब Hulk जेन को उसके नॉर्मल वाली life में जाने की permission दे देता है बार के repair होने के बार जेन भी अपने initial sign बार के count के उपर कर देती है जो कि Bruce और Tony ने अपने initial sign वापर कर रखे है जेन को भेजने से पहले Hulk जेन को बताता है कि उसे कोई भी मुसिबत हो तो Hulk को याद करे अब जेन भी Hulk से मात माती है क्योंकि जेन ने भी Hulk को बहुत ही बुरा बला का और और दोनों अगली family dinner पर मिलने का वादा करते है और जेन चली जाती है यह थी जेनीपर वाटर की Sea Hulk बनने की कहानी पिशारी स्टोरी प्रेंजेट में हमें जेन बता रही थी और वहाँ से आने के बाद जेन एक बार भी Sea Hulk में नहीं बनी उसकी खास दोस बनी और उसके परिवार वालों को भी यह मालूम था कि वह Sea Hulk अभी भी बन सकती है जेन कोट में अपना कैस लड़ने के लिए जाती है कोट में जेन के एचन क्वीटी जोहरी को यह समझाने लगा था कि उसके क्लाइंट ने यह सब जान बुच कर नहीं किया तरक्य में कुछ हाद से हो जाते है पर इसमें उसके क्लाइंट का क्या कसूर अब जेन को जेहन को जोहरी के सामने अपनी आखी डली को पैस करने के लिए कहते है तब जेहन खुट को तयार कर जेहन कर जोहरी के सामने बात करने ही वाली थी तब एक म्युटन कोट रूम में हमला कर देती है तो नीकी जहन को C-Hulk में बदल कर लोगों की मदर करने को कहती है अब जहन अपने सैंडल निकल कर C-Hulk में बदल जाती है और जोही की जहन बचाने के बार म्यूतन को एक ही पंच में नोकाउट कर देती है C.Hulk के लिए कोट में बैठे सबी लोग उनने टालिया बजाई थी और कुछी सेकंड में C.Hulk जेम में बदल जाती है और अपने सेंडल को फिर से पहन लेती है और जोहरी को आक्री दल देने के लिए कोट में तैयार होती है यहाँ पर सी हल्क का फर्स्ट एपिसोड पूरा होता है तो उमीद है आप सभी को एक वीडियो पसंद आई हो तो अब जल्द मिलेंगे अपने नए वीडियो में